जिन्दगी में आगे बढ़ना है ना दोस्त तो महार से कईनी हो वं में कईनी जानू असा सराफस्ते काम नी चलेगो एक हात में मक्खन रखो और एक हात में चूनो रखो जेकी जहा जरुत पड़े लगाता जाओ जाकी जी के चूना की जर्रत पड़े मां चूनों लगा दो जाकी जी के मक्कन की जर्रत पड़े मां मक्कन लगा दो ये दुनिया सरापस्ते नी जीने देगी हाँ डिजाइन डाल के चलनों पड़ेगी ठीक है नी जारे अब मैं वीडियो ये सेयर कर दो अगर दातों के बीच कुछ फस जाए और जब तक उन निकले नी तब तक एसो लगे के विश्व की सबसे बड़ी समस्या वही है फिर अगर बत्ती की काड़ी चलानों पड़े यूँ जद निकले एक दिन मैंने अपना दिमाग चलाया फिर वो चलते चलते बहुत दूर चला गया अभी तक वापिस नी आया हां अगर तमें मिले तो कमेंट करके बता जो पकड़के बोरा में भर ली जो हां वाके उपर है नी जर्मेन विलोटिया का दिमाग लिका रहो हां बहुत परेजान है मैं भगवान लड़कियों के साथ बहुत बुरा करते हैं जो लड़कियां सबसे ज्यादा खूब्सूरत होती हैं उनके चस्मा लगवा देते हैं हां हमें तो कोई दिक्कत नहीं है पर बीच में आतो हो अगर कोई मुझसे आके बोलेगा कि जा जी ले अपनी जिंदगी तो मैं सबसे पहले जाके पऊवा प्यूंगा मुझे अपनी घरवाली की बात इसलिए माननी पड़ती है क्योंकि वो मुझे अपना भगवान मानती है और भगवान हमेशा भक्त के वस में होते हैं हां ठीक है नहीं जाओं अब जाके चाएं बनानो यारी हम लड़के बहुत सीधे और भोले होते हैं पर यह लड़कियां है ना यह लड़कियां यह हमें बिगाड़ देती है हां 110 परसेंट कहते हैं कि खुबसूरत लोगों को देखने से उम्र बढ़ जाती है अब पता नहीं आप लोगों के पास मेरी फोटो है के नहीं कि एगर नी यह ओनि तो इंस्टाग्राम पे अभी मैं नहीं पोस्ट डाली महांसे जाकर डाउनलोड कर ली जो है ने टीक है अगर हम एक पेन खोदेते थो पेन वापिस खरीद सकते हैं लेकिन अगर हम एक पेन का धकन खोदेते हैं तो धकन वापिस नहीं खरीच सकते इसलिए अपने दोस्तों से प्यार करते रहो क्योंकि सभी धक्कन दोस्त जिंदगी में बहुत जरूरी है क्यों कि कल सुबह सुबह मेरे दोस्त का फोन आया मैंने सोचा वो अपने उदार पई से मांगेगा तो मैंने फोन अपनी नी उठाया और सो गया वो तो घर पर आगया यार और आते से दो लात की दी और हैपी फ्रेंड्शिप डे बोल के चला गया अरे यार मैं तो वह गलस समझ रहता यार बहुत अच्छा मेरा दोस्त एसे दोस्तों की जर रहते हैं मुझे